दोस्तों पिछली वीडियो में हमने जो Bank of India की Mobile Internet Banking को स्टाट करना सीख लिया था जायर सी वाल था जब Mobile Banking आपने स्टाट किया है तो वह ऐसे इतनी किया है आपको balance बेजना भी होगा, मंगाना भी होगा, सारे features उसके use करने होगे तब ही आपने जो है मोगाल बेंकिंग को स्टार्ट दिया होगा तो आप बात करते हैं कि पैसे को हम ट्रांसफर वगारा कैसे कर सकेंगे जैसे कि आपको पताइए एनिएट्री आइंपीएस रटीडिएस वगारा वगारा जो मेथड है पेवेंट ट्रांसफर करने के तो उनक किसी भी एकांट को अपने मोगाल बेंकिंग में एड कैसे करेंगे और उसमें बैलन्स को कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं तो यह सब जो है जैंकारी में आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहा हूं तो दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्रम होगी यह मैं कता ही नहीं चाहता हूं कि वीडियो देखने के बाद भी आपको कोई प्रोब्लम हापाई तो इसलिए आपसे रिव्वेस्ट करता हूं वीडियो को पूरा जरु अध्यांस से दिखे ना तो चलिए दोस्तों इसी के साथ में वीडियो को स्टार्ट कर ल बड़ आपके पास हो गाई तो चलिए हम अपना फटाबट से जो है मोबाल वेंगिंग का एबलिकेशन है उसे ओपन कर ले रहे हैं ओपन होने पर यह कुछ इस तरीके से आता है आपको पता ही है यहां पर जो है मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि यहां पर यहां आपके आप चाहे तो मॉबाल नमबर से लोगिं कर लीजिए चाहिए जो है यूजर Mi का प्र्वार या कि तर्व कर लीजे या की तरू तो चलिए मैं आपनी यूजर बाली स्विंह डिए यहां पर पासवड पर जावाया श्कमेश कर देख दो यह आपका लूगिं कर हो रहा है और इसके बाद यह हमारा login हो के आ गया है तो यहां पर मैंने पिछली वीडियो में आपको दिखाया भी था अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप पिछला वीडियो जो है देख सकते हैं उसमें मैंने मोबाइल बैंकिंग स्टार्ट करने की पूरी जानकारी दे किंगे आपको किल्क करने बाद अभी ब Kritik करने वारा क्यांण कोई नहीं आ रहा हो अगर कर लेगे तो यहांban पे लाट कर देगा है तो आपको यहांपए new करनी पर कूछ अ आपको जो है क्लिक कर देना है इस लिंक पर जैसी क्लिक करें तो यह एक पेज ओपनों के आ जाएगा जहाँ पे आपकी और आपके बैनिफीशियर की डिटेल है पर पूछेगा आपकी डिटेल हैं पर सबसे पहले पूछे कि आप अपने कौन से ऐकांट से बैलेंस को बेजना आप चाहरे हैं यह इसलिए आता है कि कई सारे लोग एक दो तीन एकांट रखते हैं अपने जैसा कि मैंने एक वीडियो में आपको बताया भी है तो अगर उनके पास एक एक से ज्यादा एकांट है तो आपको यहां पे सोख हो जाएगा तो आपको यहां पर सबसे पहले जो आपको यहां पर सेलेक्ट करना है अगर किसी फ्रेंड का या रिलेटिव का बैंक ओफ इंडिया में ही एकांट है और उसमें आप बैलेंस को भीजना चाहरे है तो आपको सेलेक्ट करना है बी यो आई थर्ड पार्टी अगर उसका किसी दूसरी बैंक में अकांट है जैसे कि आप बैंक ओफ इंडिया से बेज रहे हैं और उसका एकांट जो है इस्टेड बैंक ओफ इंडिया या पी एन बी या अदर किसी बैंक में है तो आपको सेलेक्ट करना है यहां पे जादा जनकारी के लिए मैंने अलेड़ी एक SBI को लेके वीडियो बनाया है उसमें मैंने सारी डिटेल बताई हुई है आप उस वीडियो को देख सकते हैं इसके निचे आपको मिल जाता है आई एम पीएस का आप जानता ही है जो इसके निचे आपको देख जाएगा इडि क्या होती है तो आप वीडियो देख सकते हैं तो फिलाल इस वीडियो मैं बात करने वाला हूँ आई एम पीएस को लेके यहां पर जो है आपका बैलेंस जो है तुरंट ट्रांसफर होता है तुरंट जो अधर दूसरी साइट जो है क्रेडिट भी हो जाता है तो मैं आ पर पर आपको कलिक करने है तो यहां पर साथ है सारे ओप्सन खल के आजाएंगे ड़ालicki मिट सेट कर सकते हैं तो यहां पर लिमिट चाहल सेको कर सकते हैं तो लिमिट कम हो जाएगी ज़्यादा भी हो जाएगी यहां पे तीन टैप की लिमिट दी हुई है पर डे लिमिट पर वीक लिमिट और पर मंत आपका transaction password पूशेगा जो आपने mobile function करते टाइम पर बनाया हुआ था वो आपको यहां पर दे देना है तो चलिए मैं फटाबट से अपना transaction password एंटर किये दे रहा हूँ मैंने अपना transaction password एंटर कर दिया इसके बाद गया ओके कर देंगे सेलेक्ट कर लिया है नीचे मेरे account का balance आजाएगा जितना भी होगा वो यह आप पर आपको so कर देगा आप नीचे आ रहा है payment mode जो आपने अभी choose किया था तो मैंने IMPs किया था उसी को दोवारा से कर लेंगे और ok कर देंगे अब यहां पर नीचे आपसे मांगे beneficiary name तो किस नाम से account है तो मैं अपनी account में आपको करके दिखा दे रहा हूँ तो मैं अपना नाम यहाँ पर डाले दे रहा हूँ तो आप जिसके account में बेज रहे हैं उसका नाम आप यहाँ पर डाल देजिए उसके नीचे यह beneficiary account number आपसे पूँचा जाएगा तो आपको यहाँ पर account number beneficiary यहाँ जिसके account में आप भेजना जा रहे है जिसका नाम डाला उसी का account number आपको दे देना है मैंने account number यहाँ पर यहाँ पर दे दिया आप इसके बाद beneficiary आई-fac code पूँच रहा है बैनी vc-ring का आई-fac code क्या है अगर आपको पता है तो ठीक है नहीं तो यह सीसा सल एक सिंबल आ रहा है तो इस पर आप किलिक करके जो है search वी कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं search करके आपको बता दे रहा हूँ गर आपके पास already है तो आप directly डाल सकते हैं नहीं है तो आप यहाँ पर enter bank name पहले डाल दीए तो मेरा uko bank का account जो मैंने डाला है तो uko bank के यहाँ पर देखिए इस तरीके से डालेंगे नीचे आरा city का तो city यहाँ पर enter कर देंगे एटा है तो मैं एटा सेलेक्ट कर दूँगा अब नीचे आरा ब्रांच का तो ब्रांच यहाँ पर मेरी अलीगंज की है अलीगंज डाल दिया अब यहाँ पर search पर click कर देंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं नीचे मैंने जो detail डाली है उसका IFC code यहाँ पर इसने auto search करके दे दिया हमको केवल IFC code के उपर click कर देना है एक रुपए है आप नीचे पढ़ सकते हैं एक रुपए आप minimum बेज सकते हैं ज्यादा आपके ऊपर डिपेंड है आप कितना बेजना चा रहे हैं जितनी limit आपने set की उससाब से बेज सकते हैं तो यहाँ पर आपको 100 रुपए बेज के दिखा दे रहा हूं अब इसके नीचे आपको remark का दिख जाएगा आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं तो मैंने remark में self डाल दिया क्यों मैं अपनी account पर बेज रहा हूं तो यहाँ पर यह सारी details आप एक बार verify कर लेजिए आपका account नमबर बगएरा सबको सही से भर गया है कि नहीं बगया है कि आपका तो यह account number सबसे पहले आजाएगा जिस account से debit हो रहा है उसके बाद जो है कौन सा account आप एड़ कर रहे है ओके पर क्लिक करने वाद यह थोड़ा सा processing में जाएगा और यह अभी आपको एक message दे देगा तब थक के लिए हम थोड़ा सा बेट करते हैं यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर message आ गया है मेरे बाद transaction successful है यानि कि यह हमारा पैसा आराम से transfer हो गया है चलिए अब मैं आपको account number आ जाएगा और अभी आप देख सकते हैं हमारे account में balance जो है के 900 रुपे रह गया है अभी आपके सामने 1000 रुपे यहाँ पर था अगर हमको statement चेक करना तो इसी पे हम जो amount आ रहा है इसके उपर एक वारी किलिक कर देंगे amount के उपर किलिक करेंगे तो आप से यहाँ पर transaction दिखा देगा तो आप यहाम पर देख सकते हैं मेरे जो भी transaction है तो यहाँ पर इसने दिखा दिये वोगे email पर statement चारहे हैं, तो email statement पर click कर देंगे, तो फिलाल मैं ये कुछ नहीं करने वाला हूँ, अगर आप चाहते हैं, तो आप इसे सेख कर सकते हैं, तो मैं यहां से आजाता हूँ back, बैक आएंगे तो फिर से हम बहीं पर आ जाएंगे, करना सब कुछ सीख के होंगे इस वीडियो के मांध्यम से लेकिन अगर आपको कोई दिक्कत रह जाती है अगर आप नहीं कर पा रहे हैं कोई दिक्कत आ रही है तो आप मुझे कमेंट करके पूंच सकते हैं मैं आपको जो है उसका रिप्लाइच जरू करूंगा तो फिलाल के करें दोस्तों इस व्टव में इतना ही था जल्द हीं अगले व्यडियो में ॉपिक के साथ अपलों के साहते है मिलोगा पीन्याजा थे हो हमारे चैनल को सब्क्राइब नहीं कि आ हूंकि छैनल को सब्क्राइब DOege बस इससे क्या होता है हमारा वीडियो बनाने के लिए और दो पे हमारे और मुझा र सब्सक्राइबT झाल झाल झाल